तो Kerala Story एक ऐसी मूवी है जिसे देखकर मुझे बहुत बार कश्मीर फाइल्स की याद आई। दोनों मूवीज में काफी सारी सिमिलैरिटीज हैं और इसी वजह से जो चीज मैंने अपने कश्मीर फाइल्स वाले रिव्यू में कही थी, इसमें भी कहूंगा कि ऐसी मूवीज को देखते टाइम बहुत आसानी से आपके इमोशंस आपको टेक ओवर कर लेते हैं। तो इसी वजह से मैं पूरी कोशिश करूंगा कि अपने इमोशंस को साइड में रख के मूवी के ऊपर बात करूं और मूवी की जितनी भी अच्छी और बुरी चीजें हैं वो आपको बताऊं। तो Kerala Story कहानी है शालिनी नाम की एक हिंदू लड़की की जो नर्सिंग करने के लिए कॉलेज में पढ़ने जाती है, जहां पर उसकी मुलाकात होती है कुछ कॉलेज के दोस्तों से और वहां पर कैसे उसकी धीरे धीरे ब्रेन वॉशिंग करके उसको इस्लाम में कन्वर्ट किया जाता है और कैसे उसको आईएसआईएस में भेजा जाता है। अब क्या शालिनी अपनी जान बचा पाएगी या नहीं, घर वापस लौट पाएगी या नहीं, ये सारी चीजें आपको मूवी देखकर ही पता चलेगी। मूवी को डायरेक्ट किया सुदीप्तो सेन ने एंड इनका डायरेक्शन और राइटिंग ठीक ठाक सा है। मतलब एट टाइम्स मूवी काफी अच्छी लगती है और एट टाइम्स स्क्रीन प्ले थोड़ा सा फॉल्टर होता हुआ नजर आता है। मतलब मूवी प्रेजेंट और पास्ट में ट्रांजिशन करती है और कभी कभार ये ट्रांजिशन काफी अच्छा लगता है, लेकिन कभी कभार ऐसा लगता है कि पेस थोड़ा सा स्लो भी हो जा रहा है। एंड इसका रीजन काफी सिंपल सा है क्योंकि एक ही चीज को बार बार बताने की कोशिश करी गई है, फिर वो चीज भले अवेयरनेस के लिए हो या फिर स्टोरी के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन कई बार ऐसा हो जाता है कि जब आप एक ही चीज को बार बार बताते हो तो वो थोड़ा सा रिपीटेटिव फील होने लगता है। फिर इसके बाद मूवी में केरला का बैकड्रॉप यूज किया गया है जो एक्चुअली में काफी ज्यादा ब्यूटीफुल है। जहां पर भी हमको केरला का लैंडस्केप देखने को मिलता है वो बहुत ही ज्यादा खूबसूरत है। फिर मूवी में कुछ कुछ जगहों पर बहुत ही क्लेवरली फोर्थ वॉल को ब्रेक करके कुछ कुछ डायलॉग्स को बोला गया है as if to send a message, और वो चीज बहुत ही क्लियरली समझ में आती है। मतलब मूवी के जो मेन कैरेक्टर्स हैं वो जब भी कुछ बोलने की कोशिश करते हैं तो किसी दूसरे कैरेक्टर से नहीं बल्कि कैमरे में देख के बात करते हैं और वो बहुत ही क्लियरली गो थ्रू हो जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मूवी का एक डायलॉग था कि Kerala is dying and no one is doing anything to save it, और वो डायलॉग सीधे कैमरा में हमारी आंखों में देख के बोला गया था और वो मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई मुझसे बात कर रहा हो। फिर इसके बाद अगर एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस की बात करें तो बाकी किसी का भी परफॉर्मेंस इतना ज्यादा अच्छा नहीं लगा मुझे पर्सनली, सिवाय एक के जो मूवी की मेन एक्ट्रेस अदा शर्मा है, उन्होंने काफी अच्छा काम किया है। मतलब मूवी की स्टार्टिंग में वो एक अलग पर्सनैलिटी है, फिर उसके बाद जब धीरे धीरे उनका ट्रांजिशन होना स्टार्ट होता है तो आपको फील होगा कि वो एक कंप्लीटली डिफरेंट पर्सनैलिटी में चेंज हो रही है, तो आप उस कैरेक्टर की ग्रोथ को फील कर सकते हो। लेकिन FlickVerse है, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों पे बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले अगर पॉजिटिव से शुरू करें तो मुझे पर्सनली मूवी का लैंडस्केप काफी पसंद आया, भले ही केरला का हो या फिर जहां पर भी सीरिया वगैरह दिखाने की कोशिश करिए तो वो ब्यूटीफुल हो जाता है। मूवी का background score majority of times अच्छा ही है और जहां पर इसको इमोशनल नोट सेट करने चाहिए वो सक्सेसफुली कर देता है, भले ही गानों में ना हो, बातों में हो, डायलॉग्स में करने हो, मतलब डायलॉग पढ़ रहा है और उसके पीछे वो इमोशनल नोट देना है तो दे देता है। फिर इसके बाद मूवी की नेगेटिव चीजों के बारे में बात करें तो जैसे मैंने पहले भी बताया कि एक ही चीज को बार बार बोलने की वजह से मूवी थोड़ी सी लंबी और रिपीटेटिव फील होती है। फिर इसके बाद मूवी ना एक अच्छे खासे क्लाइमैक्स की तरफ बिल्ड करती है और काफी होपलेसनेस वाली फीलिंग को बना देती है। आपको ऐसा लगता है कि जो मेन कैरेक्टर है वो काफ़ी होपलेसनेस वाली सिचुएशन में फंस चुकी है और अब यहाँ से बाहर नहीं निकल सकती, तो इस वजह से जो क्लाइमैक्स है उसको लेकर काफ़ी उम्मीद सी जाग जाती है। लेकिन जब वो क्लाइमैक्स निकल के बाहर आता है तो आप थोड़े से डिसअपॉइंटेड हो जाते हो कि ये कैसे हुआ? बिकॉज़ वो एक सर्वाइव करने वाली जो फीलिंग है ना, वो टेक ओवर कर लेती है और आप जानना चाहते हो कि ये सर्वाइव कैसे करेगा, लेकिन जो उसका पे ऑफ है ना वो इतना तगड़ा है नहीं, तो यहाँ पर मूवी लेट डाउन कर देती है। फिर इसके बाद ये पॉजिटिव नेगेटिव पॉइंट नहीं है, ये काफी सब्जेक्टिव सी चीज है। मूवी काफी ज्यादा ब्रूटल है, मतलब ये मैं नेगेटिव पॉइंट नहीं बता रहा हूँ, ये बस आपको एक Disclaimer दे रहा हूँ कि अगर आप देखने जाते हो तो आपको पता होना चाहिए कि मूवी काफी ज्यादा वायलेंट, ब्रूटल, ब्लडी है और इसमें काफी ज्यादा मैच्योर चीजें दिखाई गई हैं। अगर आप अपने बच्चों को लेके जाते हो तो you should know what you are going in for. इसमें रेप के सीन्स है, न्यूडिटी है, काफ़ी ज़्यादा खून खराबा है और अडल्ट टॉपिक्स का यूज़ किया गया है। तो अगर आप थिएटर में जा रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि इसमें क्या चीज़ें हैं। विद दैट बीइंग सेड, हम लोग इस वीडियो को यहीं पर रैप अप करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, FlickVerse पे नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो जाने से पहले FlickVerse से मैं हूं मोहित और आप सभी लोग एज ऑलवेज कीपिंग ऑसम।